Quiz number thirty three पहला क्वेश्चन है 1935 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था 1935 का 1935 में, उसमें से इनमें से चार में से एक प्रोविजन नहीं था, मतलब तीन तो उसमें है प्रोविजन, एक नहीं था इनमें से। कौन सा प्रोविजन नहीं था? The act ended the system of dyarchy, इसने डायरकी सिस्टम को ख़त्म कर दिया। फेडरेशन ऑफ इंडिया का इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया जिसमें प्रोविंसेस और प्रिंसली स्टेट दोनों थे। बर्मा भारत का पार्ट बन गया। और डी ऑप्शन इन्होंने डायरेक्ट इलेक्शन का प्रावधान दे दिया। Answer is C, Burma Bharat का पार्ट नहीं बना था, इवन बर्मा भारत से अलग कर दिया गया था। ठीक है, ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरा option, British introduce the provincial autonomy. जो भी स्टेट्स को ज़्यादा से ज़्यादा स्वायत्तता, इंडिपेंडेंस का अधिकार कौन से वाले एक्ट में मिला? जो स्टेट्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार दिए जाए, कौन से एक्ट में मिला? मोंटे मार्लो रिफॉर्म्स 1909 में, मोन्टागो चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स 1919 में, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 में, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। स्टेट्स को बहुत सारे अधिकार, पहला पिछले वाले लेक्चर की पहली लाइन है ये। स्टेट्स को ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी मतलब स्टेट अपने हिसाब से अपनी गवर्नमेंट चला सकते हैं। Answer is D, the government of India act 1935। Next question, provincial Congress government resigned because of, resign क्यों कर दिया था प्रोविंशियल, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने? जहाँ जहाँ स्टेट्स में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी उन्होंने रिजाइन क्यों कर दिया था बताइए? क्योंकि स्टेट्स में बहुत वायलेंस बढ़ गई थी, या क्रिप्स मूवमेंट फेल हो गया था, या अगस्त ऑफर आया था उसकी वजह से रिजाइन कर दिए थे, या वर्ल्ड वार टू आ गया था। कोई एक कारण होगा। ये मेरे को किसी ने मैसेज भी करके पूछा है, तो आंसर सिंपल है इसका, world war two. World war two की वजह से ही खत नहीं, अगस्त ऑफर कहाँ से आ गया? अगस्त ऑफर 1940 में आया था, रिजाइन उन्नीस सौ उनतालीस में हो गया था। तो ये रिजाइन करने का मैं कल भी बार बार मैं ये रीज़न बता रहा था कि वर्ल्ड वार टू आ गया था और भारत की एक तरह से बिना पूछे भारत से, और वापस से ये बोल दिया गया था कि भारत पूरी तरह से पार्टिसिपेट करेगा वर्ल्ड वार में, और इस वजह से यहाँ के लोग काफ़ी नाखुश थे और उन्होंने बोला हम लोग मतलब प्रोविंसेस से मतलब रिज़ाइन करेंगे और हम सपोर्ट भी नहीं करेंगे और अपोज भी नहीं करेंगे। तो इस तरह से वर्ल्ड वार टू आने की वजह से रिज़ाइन किया। ये यूपीएससी प्रीलिम्स में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, सेम इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया था उन लोगों ने। डू और डाई स्लोगन, चौथा क्वेश्चन कौन से मोमेंट में दिया गया था? डू और डाई, स्वदेशी में, नॉन कोऑपरेशन में, सिविल डिसोबीडियंस में, या क्विट इंडिया मूवमेंट में? भारत छोड़ो आंदोलन में, सत्याग्रह आंदोलन में, असहयोग आंदोलन में, या स्वदेशी आंदोलन में?
डू और डाई दिया था महात्मा गांधी जी ने। Answer is quit India movement में। क्वेश्चन सिंपल है, सबके डी आंसर कैसे आ रहे हैं आज। Quit India movement was launched in response of, quit India movement क्यों लॉन्च किया गया था, किसके रेस्पॉन्स में दिया गया, किया गया था? क्रिप्स प्रपोजल आया था, क्रिप्स के बाद में दिया गया, कैबिनेट के बाद में दिया गया, साइमन के बाद में दिया गया, वोवेल के बाद में दिया गया। इजी क्वेश्चन है, इसको गलत मत करो यार। साइमन कैसे हो सकता है भाई? साइमन कब आया था? 1928 में साइमन आया, क्विट इंडिया 1942 में चला, तो क्या 18 साल तक बैठे थे क्या, 14 साल तक लोग? एक कौन लिख रहा है? हाँ सही है, चलो ये तो सही है। कैबिनेट मत लिखिए ना, कोई भी कैबिनेट लिख रहा है मतलब बी आंसर बी, मतलब कैबिनेट तो सबसे फाइनल, सबसे लास्ट में कैबिनेट मिशन आया था, सबसे लास्ट है ना, माउंट बेटन से जस्ट पहले वाला, तो कैबिनेट नहीं हो सकता, उस कैबिनेट के बाद में कोई बड़ा आंदोलन नहीं हुआ, ठीक है। तो कौन सा होगा? क्रिप्स प्रपोजल। यूपीएससी प्रीलिम्स में आया हुआ क्वेश्चन है ये, 4-5 साल पहले आए थे, सेम क्वेश्चन मैंने ऐसे कैसे कॉपी करके डाला है, ठीक है। कोई उनमें कोई दूसरी दुनिया के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, यही सारे क्वेश्चन है। When was Quit India movement launched by Mahatma Mohandas Karamchand Gandhi? कब लॉन्च किया गया था? 1946 में, 1939 में, 1942 में, 1940 में। Question is very very simple, 1942। August Kranti in Indian history is also known as, August Kranti का दूसरा नाम कौन सा है? Swadeshi movement, revolt of 1857, quit India movement या दिल्ली चलो? दिल्ली चलो, ओके वेरी गुड। अरे अगस्त क्रांति यार, अगस्त क्रांति, चलो कोई तो सही आंसर दिया। दिल्ली चलो इंडिविजुअल सत्याग्रह था, वो कोई बहुत बड़ी क्रांति नहीं थी, उसमें दिया गया था इंडिविजुअल सत्याग्रह में। Answer is quit India movement. मैंने बताया ना अगस्त क्रांति भी बोलते थे, इधर दो फोटो लगा रखी थी, एक अगस्त क्रांति की थी नीचे, क्योंकि अगस्त में स्टार्ट हुआ था। अगस्त आई थिंक आठ, आठ अगस्त 1942 को एआईसीसी की मीटिंग हुई थी, अरुणा आसिफ अली उनकी अध्यक्ष थी उस मीटिंग की, और अरुणा आसिफ अली की अध्यक्षता में ये प्रस्ताव पास किया गया कि क्विट इंडिया, इंडिया मूवमेंट चलाएँगे, और चूँकि अगस्त में ये प्रस्ताव आया था इसलिए इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जानते हैं। I think इतना काफ़ी आप लोगों के लिए। इंडियन, अ, क्विट इंडिया मूवमेंट इनमें से कौन सी इवेंट के साथ साथ चला? कौन सा इवेंट उस टाइम पे पूरे वर्ल्ड में हो रहा था? रशियन रेवोल्यूशन चल रहा था, रशिया में कोई आंदोलन चल रहा था, वर्ल्ड वार वन हो रखा था, वर्ल्ड वार टू हो रखा था, या अमेरिकन, अमेरिका में कोई आ-, आंदोलन चल रहा था, अमेरिकन क्रांति हो रही थी। Answer is very very simple, world war two. Starting में तो, अ, स्टार्टिंग में तो कोई आंदोलन नहीं चला है भारत ने। उन्नीस सौ उनचालीस में वर्ल्ड वार स्टार्ट हो गया था, उनचालीस, चालीस, इकतालीस में तो कोई आंदोलन नहीं चला है। 3 साल तक वेट किया कि अंग्रेज हमारी कुछ हेल्प करेंगे, हमको कुछ गवर्नमेंट बनाने का मौका देंगे, पर अंग्रेजों ने कुछ भी मौके नहीं दिए। लास्ट में क्रिप्स मूवमेंट, अ, क्रिप्स, अ, अ, क्रिप्स मिशन भी भेजा, उसमें भी कुछ खास नहीं था भारतीयों के लिए। तो भारतीयों ने थक हार के बोला लास्ट में कि वर्ल्ड वार टू चल रहा है तो चलता रहेगा, हम लोग अपना मूवमेंट चला रहे हैं, आंदोलन चलाएँगे। इसको अगस्त क्रांति या क्विट इंडिया मूवमेंट बोला गया। नवा क्वेश्चन, इनमें से कौन से गवर्नर जनरल थे क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे? लॉर्ड लिनलिथगो, इरविन, विलिंगडन या चर्चिल? भाई विंस्टन चर्चिल प्राइम मिनिस्टर थे ब्रिटेन के, तो वो तो हो नहीं सकते। इरविन के टाइम पे कौन सा आया था? सीडीएम, सीडीएम के नाम से याद किया करो, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। विलिंगडन के टाइम पे भी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ही था, ये दोनों मतलब एक के बाद एक आए थे। आंसर क्या आ गया? लिनलिथगो। याद रखिएगा, लिन लिथ गाउ, लिन लिथ गाउ। चलिए बताइए, Indian national academy, sorry academy नहीं है, आर्मी है। इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना किन्होंने की? सुभाष चंद्र बोस, मोहन सिंह, रास बिहारी बोस और इनमें से कोई नहीं। अच्छा, एक आप बता रहे हैं कि इनमें से कोई नहीं, तो बताइए डी ऑप्शन है तो कौन सा ऑप्शन होगा आपके हिसाब से सही? सुभाष चंद्र बोस कौन कौन आंसर दे रहा है? धाए धाए। Answer is Mohan Singh. Mohan Singh ने स्थापना की थी, बाद में सुभाष चंद्र बोस इस आर्मी के लीडर बन गए थे 1945 में। पर अनफॉर्चुनेटली 1945 में उनकी डेथ हो गई एक प्लेन हादसे में, जापान से वो जा रहे थे तब उनकी डेथ हो गई। और उस चीज़, हालाँकि उसके बाद में बहुत कंट्रोवर्सी है कि उनकी डेथ नहीं हुई थी और उसको उनको छिपा लिया गया था इधर उधर, बहुत सारी चीज़ें हैं, बट 1945 तक वो एक तरह से उनके लीडर थे। मोहन सिंह ने स्टार्ट की थी, बाद में सुभाष चंद्र बोस उनके लीडर बन गए थे और उसके बाद में सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में एक गवर्नमेंट भी बनाई थी जिसका नाम था आज़ाद हिंद, ठीक है। तो ये उनके बारे में एक छोटी सी कहानी है, ठीक है। 1945 में उनकी डेथ हो गई थी और उसके बाद में क्या हुआ था कि अपने मतलब एक सेना की टुकड़ी, आईएनए की सेना की टुकड़ी जापान की टुकड़ी के साथ में भारत भेजी गई कि भारत पे आक्रमण करो। वो जापान बीच में विश्व युद्ध में हार गया तो उनकी सेना उन्हें पीछे हट गई और सिर्फ अपनी टुकड़ी बच गई आसाम में, और अपनी टुकड़ी को कब्जे में कर लिया जो यहाँ की ब्रिटेन की गवर्नमेंट थी। और उनके बाद में उनके ऊपर ट्रायल किए गए, ट्रायल मतलब उनको कोर्ट में पेश किया गया, कोर्ट लगा था लाल किले में और वहाँ पे पेश किया गया, उसको आई एन ए ट्रायल बोलते हैं, इंडियन नेशनल आर्मी ट्रायल्स, है ना। और पूरे देश में मतलब चूँकि देशवासियों को लगता था ये लोग तो हमारे जापान की हेल्प इसलिए लेके आए थे क्योंकि ये हमारे देश को आज़ाद कराना चाहते थे, तो पूरे देश में एक तरह से I N A के सपोर्ट में, उन लोगों के सपोर्ट में आ, पूरी पूरी जनता खड़ी थी एक तरह से, ठीक है। और विद्रोह भी हुए कई जगह, ठीक है। ये इसकी कहानी I N A की। Father of nation title Mahatma Gandhi को किसने दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक या नन ऑफ these?
एक कहाँ से आ गया यार, रविंद्रनाथ टैगोर ने नहीं दिया यार, सुभाष चंद्र बोस ने। विच ऑफ द फॉलोइंग, अच्छा सुभाष चंद्र, इन्होंने बताओ, रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन सा टाइटल दिया था? ये भी करा रखा हूं मैं, महात्मा, वेरी गुड, मतलब आप लोग पढ़ रहे हो कुछ कुछ लोग, वेरी गुड। बारहवां question, following nickname was is Subhash Chandra Bose का इनमें से कौन सा निकनेम नहीं था, मतलब उनका एक और जो दूसरा नाम नहीं था। Strong man of India, Netaji, patriot of patriots, beacon of light, beacon of light of Asia. Netaji तो आप लोगों को पता है, ये तो था ही था। पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स मतलब देशभक्तों का भी देशभक्त, बीकन ऑफ लाइट मतलब एशिया की रोशनी की मसाल, और strong man of India Bharat के एक स्ट्रॉन्ग आदमी। ये तीनों नाम उनको, उनके नाम थे, है ना, निकनेम थे, नेताजी, पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स और strong, strong man of India उनका नाम नहीं था, इसको हटा देते हैं। Whom did the Subhash Chandra Bose defeat उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस आईएनए के, सॉरी कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने, किसको हरा के? चलो लगाओ तुक्का। वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, पिताभी सीतारामैया, सीतामरी, सीतारामैया या Annie Besant? Answer is Pattabhi Sitaramayya. Next question, which party is funded founded by Subhash Chandra Bose ने कौन सी पार्टी बनाई थी? कांग्रेस छोड़ दी थी जब, उसके बाद में। Communist Party of India, Republican Party, Revolutionary Party या फॉरवर्ड ब्लॉक? ये आज पढ़ाया मैंने, फॉरवर्ड ब्लॉक। इंटरिम गवर्नमेंट जो बनाई गई थी 1946 में, मतलब भारत में जो एक अस्थायी सरकार बनाई गई फाइनली, जिसके प्रेसिडेंट कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। वो मतलब अंग्रेजों के रहते ही एक इंटरिम मतलब अस्थायी सरकार बना दी गई थी। वो कब बनाई गई? कैबिनेट मिशन के पहले, विजिट करने से पहले, कैबिनेट मिशन के विजिट करने के बाद में, क्रिप्स मिशन के, क्रिप्स मिशन के बाद में, या माउंटबेटन जब इंडिया आया था उसके बाद में। आंसर ये सिंपल है, क्रिप्स मिशन के बाद में तो आंदोलन चलाया था, कोई गवर्नमेंट नहीं बनाई थी। कौन सा आंदोलन? क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है। माउंटबेटन के बाद में तो क्या हुआ था, सीधे आज़ादी मिल गई थी, तो बी सी ओ डी तो गए काम से। इन दोनों में से एक आंसर होगा। Answer is very simple, cabinet mission एक लास्ट मिशन आया था, उसके तहत इंटरिम गवर्नमेंट बना दी गई थी। इंटरिम गवर्नमेंट मतलब अस्थायी सरकार, ठीक है। हो सकता है अभी डिस्कनेक्ट हो जाए।
Next question, idea of Pakistan. Pakistan का आइडिया सबसे पहले किसने दिया था कि एक पाकिस्तान नाम का एक देश बनना चाहिए भारत में से अलग होके? मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद अली जिन्ना, शौकत अली या आगा खान? मोहम्मद इकबाल एक पोएट थे, इनको स्पिरिचुअल फादर ऑफ पाकिस्तान भी कहा जाता है। जिन्ना इनके पहले लॉर्ड मतलब गवर्नर जनरल थे पाकिस्तान के। आगा खान ने तो, आगा खान थ्री ने तो स्टार्ट की थी Muslim League. Answer is a, Mohammad Iqbal ने ही सबसे पहले आइडिया दिया था पाकिस्तान का। फेमस पाकिस्तान रेजोल्यूशन कि पाकिस्तान एक हमको नया देश बनाना है, ये कौन से मुस्लिम लीग के कौन से सेशन में हुआ था? लाहौर में, दिल्ली में, बॉम्बे में या लखनऊ में? दो चीज़ें लाहौर में इंपॉर्टेंट हुई। एक कांग्रेस का सेशन लाहौर में हुआ था जब पूर्ण स्वराज की बात हुई थी, एक मुस्लिम लीग का लाहौर में हुआ था जब पाकिस्तान रेजोल्यूशन के बारे में बात हुई। तो लाहौर इज करेक्ट आंसर. आज़ाद दस्ता, आज़ाद दस्ता एक गोरिल्ला आर्मी बनाई थी, इनमें से किन्होंने बनाई थी अंग्रेजों से लड़ने के लिए गोरिल्ला? जयप्रकाश नारायण, मदन मोहन मालवीय, सुभाष चंद्र बोस या एम एन रॉय? सुभाष चंद्र बोस ने यार कहाँ ऐसा काम कर दिया। आज़ाद हिंद बनाई है सुभाष चंद्र बोस ने, आज़ाद हिंद मतलब आज़ाद हिंद गवर्नमेंट सिंगापुर में। आज़ाद हिंद फौज, अच्छा आईएनए का दूसरा नाम पता, इंडियन नेशनल आर्मी का दूसरा नाम ध्यान रखना, आज़ाद हिंद फौज को आज़ाद हिंद फौज भी बोलते हैं, ठीक है। आईएनए का दूसरा नाम हिंदी में आज़ाद हिंद फौज, ठीक है। ये आज़ाद दस्ता है। Answer is A, Jayaprakash Narayan. Madan Mohan Malviya ने हिंदू सभा महासभा का गठन किया। सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का स्थापना की। एम एन रॉय ने CPI communist party of India की स्थापना की। जयप्रकाश नारायण ने आज़ाद दस्ते की स्थापना की। Who was the prime minister of UK, United Kingdom या ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर कौन था जब भारत को आज़ादी मिली? Winston Churchill, Clement Attlee, Lord Mountbatten या रामसे मैकडोनल्ड?
आंसर सिंपल है भाई। मैकडोनल्ड तो पहले थे जिन्होंने कम्युनल अवार्ड निकाला था 1932 में। माउंटबेटन तो कभी प्राइम मिनिस्टर बने ही नहीं वहाँ के। विंस्टन चर्चिल बहुत पहले थे जब वर्ल्ड वार चल रहा था उस उस, उस टाइम से पहले के या उस टाइम के। कौन होगा क्लीमेंट एटली? एटली स्टेटमेंट भी आया था ना कि भारत को आज़ादी मिलेगी 1948 जून में, तो ये हुए। माउंटबेटन कैसे, अरे माउंटबेटन कैसे बोल रहे हो आप, बताइए मेरे को। माउंटबेटन का भी प्राइम मिनिस्टर बोला हूँ मैं यार, गवर्नर जनरल नहीं बोला। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि माउंटबेटन प्लान के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। तीन कथन सही है, एक गलत है। इन्होंने बोला 15 अगस्त को भारत फ्री हो जाएगा। प्रिंसली स्टेट्स फ्री नहीं रहेंगे, क्या तो उनको भारत को ज्वाइन करना पड़ेगा या पाकिस्तान को ज्वाइन करना पड़ेगा। तीसरा, रेड क्लिफ कमीशन बनेगा जो इंडिया और पाकिस्तान का अगर डिवीजन होगा तो उनके बीच में बाउंड्री खींचने के लिए। एक constitutional assembly will be formed, would be formed, एक संविधान सभा बनाई जाएगी जो भारत के संविधान का निर्माण करेगी। Answer is simple, constitution assembly बनेगी। ये, ये इन्होंने नहीं बोला था, ये कैबिनेट में पहले आ गया था और कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली पहले से बन गई थी माउंटबेटन के आने से पहले ही। तो आंसर होगा डी। इसी के साथ में ये क्विज खत्म होता है। Thank you, thank you very much. अब हम लोग थोड़ी देर के लिए बात करेंगे, ठीक है? टाइम है सबके लिए, टाइम है ना सबके पास?